दोस्तों एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। आज इस वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे जो 16 दिसंबर को फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम हुआ था उसका सेकेंड शिफ्ट में जो पेपर आया था फ्रेंड्स उसका पूर्ण सॉल्यूशन देखेंगे। इसमें फ्रेंड्स लगभग आपको 84 प्रश्न को हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। आप मात्र लगता है 13 से 14 प्रश्न है फ्रेंड्स जो आपको जो मैथ से था जो दिखाई नहीं पड़ा था फ्रेंड्स वो छूटेगा, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी सभी प्रश्नों का सही सही और सटीक सॉल्यूशन आपको मिलेगा। देखिए फ्रेंड्स पेपर जो मिला था वो धुंधला दिखाई दे रहा था फ्रेंड्स, इसलिए मैं सभी प्रश्नों को टाइप कर दिया फ्रेंड्स। तो टाइप करने वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है फ्रेंड्स, इसलिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। एक बात और मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि कल से आपका बिहार फॉरेस्टर के साथ साथ बिहार पुलिस ड्राइवर का भी प्रैक्टिस सेट शुरू होगा फ्रेंड्स, तो आप लोग हमारे चैनल से जरूर जुड़े रहें फ्रेंड्स। अकॉर्डिंग टू सिलेबस आपको पूरी तैयारी करवाई जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स आप लोग स्कोरिंग कितना किया है फ्रेंड्स मिलाते चलिएगा फ्रेंड्स, आपने कितना सही किया है फ्रेंड्स। तो देखिए पूछा गया था आपका सवाल फ्रेंड्स कि आर्य समाज के संस्थापक कौन थे, तो कौन थे फ्रेंड्स, तो स्वामी दयानंद सरस्वती थे। कब किए थे फ्रेंड्स, तो 1875 ईस्वी में। देखिए फ्रेंड्स ये सब याद करते चल जाए, आगामी जो प्रतियोगिता परीक्षा के लिए उसके लिए इंपॉर्टेंट होगा। डेट का डेट भी याद रखिए फ्रेंड्स, डेट नहीं पूछा गया था लेकिन 1875 ईस्वी में स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना किए थे। फर्स्ट शिफ्ट में आपको क्या पूछा गया था फ्रेंड्स, आत्मीय समाज की स्थापना किसने किए थे, तो राजा राम मोहन राय ने 1815 ईस्वी में आत्मीय समाज की स्थापना किए थे। चलिए सवाल नंबर दो में आपको पूछा गया था फ्रेंड्स, सबसे अधिक संख्या एवं भारी विविधता लिए हुए वनस्पति एवं जीवों का पाया जाना संभव है, कहाँ पाया जाना संभव है फ्रेंड्स। तो देखिए प्रश्न मैं पहले कराया था फ्रेंड्स आपका जो प्रैक्टिस सेट चल रहा था उसमें, तो किसमें, उष्णकटिबंधीय वन में वहाँ पर वनस्पति और जीवों में अधिक विविधता पाई जाती है, भिन्नता पाई जाती है। कहाँ, उष्णकटिबंधीय वन इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर तीन पूछा गया था फ्रेंड्स कि भारत में पंचायती राज संस्थाओं की स्थापना संवैधानिक निर्देशानुसार हुई है, किसके, तो नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुसार हुए। किसके फ्रेंड्स, तो राइट आंसर क्या होगा, नीति निदेशक सिद्धांत। मिलाते चलिए फ्रेंड्स, कल इसके बारे में आपको कट ऑफ का भी वीडियो मैं प्रोवाइड कराऊंगा। सवाल नंबर चार में पूछा गया था भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण U I D A I योजना शुरू हुई थी, तो कब हुई थी फ्रेंड्स, तो 2009 में हुई थी, ठीक है। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण U I D A I योजना शुरू कब हुई थी, तो दो हज़ार आपका नौ में हुई थी। अगला सवाल है फ्रेंड्स कि भारत में पंच तीर्थ का संबंध जिससे है वह है, तो पंच तीर्थ का संबंध किससे है फ्रेंड्स, तो जो राइट आंसर इसका होगा सामाजिक समावेश। देखिए आप लोग प्रश्न देखे होंगे फ्रेंड्स, आप लोग को वो यही प्रश्न था, ऑप्शन में आपको दिया होगा डी में शायद सामाजिक समावेश, तो इसका राइट आंसर सामाजिक समावेश होगा। प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स आपका कि भारत की सबसे लंबी नदी नदी रोपवे, ठीक है, रिवर रोपवे, क्या फ्रेंड्स, रिवर रोपवे का शुभारंभ किस राज्य में किया गया, तो असम के गुवाहाटी में किया गया फ्रेंड्स। रोपवे कहाँ बनाया गया, तो असम के गुवाहाटी में बनाया गया है। सवाल नंबर सात है फ्रेंड्स आपका कि चंद्रगुप्त मौर्य चंद्रगिरी श्रवण बेलगोला किस जैन संत के साथ गया था, हूबहू वही क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किसके साथ गया था, तो आपका भद्रबाहु के साथ में ये गए थे। चलिए सवाल पूछा गया था आपसे फ्रेंड्स कि भारत के राष्ट्रपति को मौलिक अधिकारों के परिवर्तन के निलंबन का अधिकार प्राप्त है, ठीक है, तो किस अनुच्छेद के तहत फ्रेंड्स, अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत यह अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त है। अगला सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स कि लैंगिक समानता सूचकांक क्या दर्शाता है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से आपका ऑप्शन भी दिया हुआ था फ्रेंड्स कि लैंगिक समानता सूचकांक क्या दर्शाता है, तो शैक्षिक अवसरों की अवसरों की प्राप्ति में बालिका के साथ भेदभाव, स्वास्थ्य सुविधाओं के प्रति बालिका के साथ भेदभाव, रोजगार अवसरों की प्राप्ति में भी बालिका के साथ भेदभाव। तो इसका जो सभी राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स लैंगिक समानता के बारे में कह रहा है फ्रेंड्स सूचकांक के बारे में, तो देखते हैं फ्रेंड्स अक्सर कि विद्यालय में जहाँ नौकरी होती है वहाँ भी या तो रोजगार के अवसर में कहीं भी, भी देखते हैं फ्रेंड्स तो लड़का लड़की में भेदभाव किया जाता है, तो उसी से रिलेटेड है फ्रेंड्स। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सवाल पूछा गया था आपसे फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किस रॉलेट किसने रॉलेट एक्ट को काला कानून कहा था? तो कब आया था रॉलेट एक्ट फ्रेंड्स? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में आया था फ्रेंड्स, जिसे महात्मा गांधी ने इसे काला कानून की संज्ञा दी थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए रॉलेट एक्ट को काला कानून इसलिए कहा गया था फ्रेंड्स क्योंकि इसका जो नारा था फ्रेंड्स, नो वकील नो अपील नो दलील, यानी कि बिना किसी कोई कारण के बिना वजह के शक के आधार पर जिसको पाता था फ्रेंड्स उसे पकड़ कर करके जेल में बंद कर देता था। ठीक है फ्रेंड्स, तो महात्मा गांधी ने ही उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में जो रॉलेट एक्ट आया था उसको काला कानून कहा था। अगला सवाल पूछा गया था आपसे फ्रेंड्स की निम्न में से कौन सा झील क्षुद्र ग्रह की टकराने से बनी है? ठीक है, क्षुद्र ग्रह के टकराने से बनी है तो लोनार महाराष्ट्र में पड़ता है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। लोनार झील है जो कहाँ पड़ता है आपका? महाराष्ट्र में पड़ता है, और यह है जो आपका क्षुद्र ग्रह के टकराने से बना था। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका, भारत की जनगणना 2011 के अंतिम जनसंख्या के योग के अनुसार निम्न में से किस राज्य में महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो इसका फ्रेंड्स देखिए पहले वाले वीडियो में इसमें थोड़ा मिस्टेक हो गया था, इसका राइट आंसर बिहार होगा। ठीक है, भारत की जनगणना 2011 के अंतिम जनसंख्या के अनुसार अनुसार निम्न में से किस राज्य में महिला साक्षरता दर सबसे कम, तो आपका बिहार में था फ्रेंड्स। अगला सवाल आपको पूछा गया था फ्रेंड्स दो हज़ार बीस F I Styrian grand Prix race किसने जीते? देखिए हूबहू ये प्रश्न आपको पूछा गया था फ्रेंड्स, तो किसने जीता था आपका? तो लुइस हैमिल्टन ने जीता था। सवाल आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स कि किसी राज्य के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व कौन सा होता है? तो देखिए कोई भी राज्य है फ्रेंड्स उसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, तत्व होता है फ्रेंड्स, वो संप्रभुता होता है। सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो ये आपको 2015 में शुरू हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा 2015 में आगामी एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, 2015 में हुआ था। सवाल नंबर 16 में देखिए फ्रेंड्स आपका पूछा गया था दक्षिण अफ्रीका से वापस लौटने पर महात्मा गांधी द्वारा पर, प्रथम सॉरी प्रथम सफल सत्याग्रह आंदोलन कौन था? देखिए फ्रेंड्स इससे संबंधित दो तीन जीएस बनता है फ्रेंड्स, उसे भी याद कर लें। तो देखिए सबसे पहले कि महात्मा गांधी जो साउथ अफ्रीका कब गए थे फ्रेंड्स, तो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में वहाँ गए थे और वहाँ रहे थे कितना वर्ष फ्रेंड्स, तो लगभग आपको जोड़ लीजिए फ्रेंड्स, अठारह सौ तिरानवे में गए थे और उन्नीस सौ पंद्रह में वे लौटे थे, तो वो उससे कैलकुलेट करके निकाल लिया फ्रेंड्स। तो महात्मा गांधी जो अठारह सौ तिरपन तिरानवे ईस्वी में साउथ अफ्रीका गए थे और वहाँ से लौटे थे कब फ्रेंड्स, तो उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में लौटे थे। कब लौटे थे फ्रेंड्स, तो नौ जनवरी को, ठीक है। तो नौ जनवरी को ही भारत प्रवासी दिवस भी मनाया जाता है फ्रेंड्स, तो ये भी याद रखिएगा फ्रेंड्स। तो तो पूछा जा रहा है कि दक्षिण अफ्रीका से वापस लौटने पर महात्मा गांधी द्वारा प्रथम सफल सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, तो उन्नीस सौ पंद्रह में हुए थे, लौटे थे फ्रेंड्स, और उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में चंपारण में सफल आंदोलन किए थे, ठीक है, चंपारण होगा। सवाल नंबर सत्रह में पूछा गया था फ्रेंड्स, भारत में स्वर्ण का सर्वाधिक उत्पादन होता है, तो सबसे ज़्यादा सोना का उत्पादन आपका कर्नाटका राज्य में होता है। पूछा गया था आपका प्रश्न फ्रेंड्स, देखिए आप हूबहू प्रश्न वही है फ्रेंड्स, आप लोग दिए हैं एग्जाम तो आप लोग को पता होगा। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, तो ये आपका जो होम मिनिस्ट्री यानी गृह मंत्रालय के अंदर कार्य करता है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। चलिए अगला सवाल है, देखिए फ्रेंड्स इसमें से हो सकता है का कोई प्रश्न में अगर मिस्टेक हो फ्रेंड्स, तो मेरे ख्याल से मिस्टेक नहीं होना चाहिए आंसर में, लेकिन अगर होता है फ्रेंड्स तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स कि माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड, ठीक है, माइंड स्पोर्ट्स ओलंपियाड में मानसिक गणना वर्ल्ड चैंपियनशिप 2020 में भारत के लिए स्वर्ण पदक किसने जीता था? किसने जीता था फ्रेंड्स? आपका नीलकंठ भानु प्रकाश ने जीता था। किसने? नीलकंठ भानु प्रकाश ने जीता था। सवाल आपसे पूछा गया था कि लद्दाख के प्रथम राज्यपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया फ्रेंड्स? तो राधा कृष्ण कृष्ण माथुर को नियुक्त किया गया है। सवाल आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स इक्कीस नंबर में कि भारत की संसद में निम्नलिखित में से शामिल है, तो कौन कौन है फ्रेंड्स? तो भारत संसद के तीन अंग होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति। सब प्रश्न बहुत बार बता चुके हैं पहले फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न पूछा गया था जायमिक्स, ठीक है, जायमिक्स क्या है? तो जायमिक्स खाली स्थान देखिए इसी तरह से पूछा गया था फ्रेंड्स। तो जायमिक्स भारत और जापान, क्या फ्रेंड्स? भारत और जापान का द्विपक्षीय युद्ध अभ्यास है जायमिक्स। अगला सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स, समस्तीपुर जिले में खाली स्थान राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय स्थित है, तो कहाँ? पूसा में स्थित है। समस्तीपुर जिले में कहाँ? पूसा में। चलिए सवाल पूछा गया था आपसे फ्रेंड्स कि राज पंचायत पंचायत की वित्तीय स्थिति की समीक्षा कौन करता है? तो पंचायत की जो वित्तीय स्थिति की समीक्षा करता है कौन? राज्य वित्त आयोग करता है। सवाल आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स कि अक्टूबर 2020 में जॉन आर रेड, ठीक है, अक्टूबर 2020 में जॉन आर रेड का देहांत हो गया था, वह एक प्रसिद्ध था, क्या था? तो एक क्या था फ्रेंड्स? क्रिकेटर थे। क्या थे? क्रिकेटर। इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स, जो राइट क्रिकेटर मारे थे उनका सही हुआ होगा। चलिए सवाल नंबर 26 में पूछा गया था फ्रेंड्स कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इसमें ही कंफ्यूजन हो रहा है फ्रेंड्स, ठीक है, ऑप्शन में इसको प्रश्न इस तरह से पूछना चाहिए था, ऑप्शन के हिसाब से पूछना चाहिए था, ऑप्शन के हिसाब से कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो उसमें ऑप्शन में आपका वारेन हेस्टिंग दिया हुआ था। तो यहाँ पूछ दिया था फ्रेंड्स भारत का प्रथम जनरल गवर्नर कौन है, तो फ्रेंड्स आप लोग को यही मारना चाहिए, क्योंकि यहाँ इसका टाइपिंग में मिस्टेक हुआ होगा, तो वारेन हेस्टिंग मारे होंगे इस फ्रेंड्स, उसका राइट राइट आंसर होगा, ठीक है।
लेकिन प्रश्न इस तरह से पूछना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसे तो फिर भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck हो जाएगा, ठीक है। तो समझ रहे हैं फ्रेंड्स आप। सवाल नंबर आपका सत्ताईस में पूछा गया था राष्ट्रीय उद्यान जो भारत के छत्तीसगढ़ में स्थित है, तो कौन है? कांगेर, ठीक है। कांगेर है जो आपका छत्तीसगढ़ में स्थित है। देखिए कांगेर के बारे में डिटेल देख ले फ्रेंड्स कि कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ प्रांत के बस्तर जिला में स्थित है। प्रकृति ने कांगेर घाटी को ऐसा उपहार सौंपा है जहां वन देवी अपने श्रृंगार में मंत्रमुग्ध कर देने वाली दृश्य वालियों को समेटे भू भूमि गर्भित गुफाओं को सीने से लगाकर यूं खड़ी होती है मानो आपके आगमन का इंतजार कर रही है, ठीक है फ्रेंड्स। तो याद रखिएगा आपका कांगेर है जो राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पड़ता है? छत्तीसगढ़ में पड़ता है। चलिए सवाल आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स कि एक कक्षा के चौंतीस विद्यार्थी, देखिए मैथ से है ये, कि एक कक्षा के चौंतीस विद्यार्थियों का माध्य भार कितना है? छियालीस पॉइंट पाँच किग्रा है। यदि शिक्षक का भार सम्मिलित कर दिया जाए तो माध्य पाँच सौ ग्राम बढ़ जाता है। तो शिक्षक का भार क्या होगा फ्रेंड्स? तो सॉल्व करिएगा तो इसका जो राइट आंसर चौंसठ किग्रा जिनका आया फ्रेंड्स उनका बिल्कुल राइट आंसर होगा, कितना? चौंसठ किग्रा। अगला सवाल आपसे पूछा गया था, देखिए फ्रेंड्स आपका इस तरह से रीजनिंग टाइप से था फ्रेंड्स की दी गई संख्या में लुप्त को ज्ञात किया। तो देखिए यहाँ पाँच है, ठीक है फ्रेंड्स, पाँच के बाद में कितना चार बढ़ाया, पाँच चार नौ, ठीक है फिर उसके बाद में नौ के बाद में कितना बढ़ाया, आठ बढ़ाया, सत्रह, फिर कितना बढ़ाया, सोलह बढ़ाया, उसके बाद में अभी कितना बढ़ाएगा फिर फ्रेंड्स, बत्तीस, ठीक है, उसके बाद में कितना चौंसठ बढ़ाएगा। तो देखिए यहाँ पर पाँच बढ़ाया फ्रेंड्स, उसके बाद आठ बढ़ाया, फिर सोलह बढ़ाया, फिर बत्तीस बढ़ाया, चौंसठ, तो पैंसठ में चौसठ जोड़ दे, पैंसठ में आप चौंसठ जोड़िएगा फ्रेंड्स तो कितना हो जाएगा, पाँच चार नौ और छोड़ छो बारह, यानी एक सौ उनतीस आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर कितना भराएगा, एक सौ उनतीस भराएगा। तो एक सौ उनतीस जिन्होंने यहाँ पर भरा था फ्रेंड्स उनका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स कि एक लड़के की तरफ, देखिए रक्त संबंध से इसमें आपको दो तीन प्रश्न शामिल किया गया था फ्रेंड्स, ठीक है, ध्यानपूर्वक देखिएगा कि एक लड़के की तरफ इशारा करते हुए आलिया ने कहा वह मेरे दादी जी के इकलौते पुत्र का पुत्र है, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि वो किसके बारे में, अपने ही बारे, खुद ही के बारे में कह रहे हैं फ्रेंड्स, कह रहे हैं कि इकलौते पुत्र कह रहे हैं फ्रेंड्स। एक लड़के की तरफ इशारा करते हुए आलिया ने कहा वह मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र, तो दादाजी के इकलौते पुत्र यानी उनका पिता हुआ फ्रेंड्स, पुत्र का पुत्र है, यानी कि जो लड़का और लड़की में तो भाई का संबंध हुआ फ्रेंड्स, लेकिन पूछा जा रहा है लड़के की माँ का आलिया से क्या संबंध है, तो उसका भी माँ हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और दोनों में क्या हो जाएगा, भाई बहन का, लेकिन इसमें क्या हो जाएगा आलिया और उसका माँ में तो उसका भी माँ हो जाएगी, तो माँ जो मारे हैं राइट आंसर हो जाएगा। सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स आपका कि एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर है, बाग की विमाई कितनी मीटर होगी? तो आपका बीस और सोलह सोल्व करिएगा तो आएगा फ्रेंड्स, ठीक कितना, बीस और सोलह, ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स कि अमन का परिचय कराते हुए प्रिया ने कहा, देखिए ये भी रक्त संबंध से है फ्रेंड्स, अमन का परिचय कराते हुए प्रिया ने कहा उसके भाई के पिता, उसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलौते पुत्र हैं, ठीक है फ्रेंड्स। प्रिया किस प्रकार का अमन से संबंधित है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अपने बारे में खुद करें। अमन का परिचय कराते हुए प्रिया ने कहा अमन से उसके भाई के पिता, ठीक है, उसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलौते पुत्र है। इसका जो आएगा राइट आंसर फ्रेंड्स आपका बहन का आ जाएगा। ठीक है, रिलेशन में बहन राइट आंसर होगा। अगला सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स, यदि किसी संख्या का पच्चीस प्रतिशत दो सौ पच्चीस है, वह संख्या, बहुत ही सिंपल प्रश्न है फ्रेंड्स, तो किसी संख्या का माना की संख्या कितना एक्स है, तो एक्स का पच्चीस प्रतिशत, ठीक है, यानी पच्चीस बटा कितना हो गया सौ, इक्वल टू कितना बता रहा है फ्रेंड्स दो सौ पच्चीस। अब देखिए काट दे पच्चीस चक्का सौ, ठीक है फ्रेंड्स, अब दो सौ पच्चीस में चार से मल्टीप्लाई करिए कितना आएगा फिर पाँच चक्के बीस यानी नौ सौ आएगा। ठीक है, यानी नौ सौ इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। बहुत ही सिंपल सवाल था। चलिए सवाल नंबर चौंतीस को देखिए फ्रेंड्स किस तरह से है, दी गई श्रेणी में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें किस तरह से क्या है, ई का इसे बढ़ाते गया है, ई का कितना होता है फ्रेंड्स पाँच होता है। ठीक है, तो पाँच में कितना बढ़ाया, दो बढ़ाया, सात, सात का कितना हो जी का हो गया। उसके बाद में कितना बढ़ाया, तीन बढ़ाया। ठीक है फ्रेंड्स, तो तीन कितना हो गया, दस हो गया, जे का दस होता है। उसके बाद में एन में फिर तीन के बाद चार बढ़ाया, एन का चौदह होता है। फिर कितना बढ़ाया, फिर पाँच बढ़ाया तो एस हुआ। उसके बाद में छः बढ़ाएगा तो ठीक है फ्रेंड्स, तो एस है कितना पर आता है फ्रेंड्स, उन्नीस पे आता है, और छः और इसमें बढ़ाएंगे तो आपका कहा जाएगा वाई आ जाएगा, यानी वाई इसका यहाँ पर खाली स्थान पर क्या भराएगा, वाई भराएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इस तरह से बढ़ाया है, पहले दो बढ़ाया है फ्रेंड्स, तीन बढ़ाया, चार बढ़ाया, पाँच बढ़ाया, उसी तरह से बढ़ा करके लिखा है, तो वाई इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग से रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स कि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग के लिए मैं इतना मेहनत करता हूँ तो एक लाइक और शेयर जरूर बनता है फ्रेंड्स। ठीक है, तो चलिए सवाल नंबर पैंतीस को देखते हैं कि अमित कहता है सुमित की माँ मेरी माँ की इकलौती। देखिए फ्रेंड्स, अमित कहता है सुमित की माँ मेरी माँ की इकलौती बेटी है। देखिए फ्रेंड्स एकदम सिंपल सा ध्यान से सुनिएगा, ये अमित एक कोई लड़का है फ्रेंड्स, वो कह रहा है सुमित की माँ मेरी माँ की इकलौती बेटी है, यानी इसकी माँ की इकलौती यानी अपनी बहन के बारे में बोल, बोल रही है। ठीक है फ्रेंड्स, अपने बहन के बारे में बता रही है। अमित कहता है सुमित की माँ, सुमित की जो माँ है मेरी माँ का इकलौती बेटी है, तो मेरी माँ की इकलौती बेटी यानी क्या हुआ, इकलौती बेटी है और मैं इकलौता भाई हूँ, तो दोनों भाई का संबंध हो गया फ्रेंड्स, भाई बहन का। सुमित किस प्रकार अमित से संबंधित है, देखिए फ्रेंड्स, तो फिर क्या हो जाएगा, उनका मामा भांजा का हो जाएगा। ठीक है, यानी कि आपका उनके बहन का बेटा। ठीक है फ्रेंड्स, तो बहन का बेटा क्या होगा, मांझा भांजा हो जाएगा, भांजा यहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर में जो डी में था फ्रेंड्स आपका भांजा जो मारे हैं उनका बिल्कुल राइट आंसर होगा, हंड्रेड परसेंट मामा भांजा का संबंध होगा। सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स कि किसी वस्तु का पृथ्वी की सतह से पलायन वेग कितना है। बहुत बार मैं फिजिक्स में बता चुका हूँ फ्रेंड्स पलायन वेग के बारे में। इसका मान कितना होता है फ्रेंड्स, ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर पर सेकेंड। देखिए वहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन में पर घंटा भी दिया हुआ था, लेकिन यहाँ पर क्या होगा फ्रेंड्स, ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर प्रति सेकेंड होगा। देखिए फ्रेंड्स पृथ्वी का पलायन, कोई भी वस्तु को फ्रेंड्स अगर जो इतना वेग से उछाल करके ऊपर बिक देगा बिक देगा फ्रेंड्स, तो क्या है वो फिर वापस नहीं आएगा, अंतरिक्ष के बाहर चला जाएगा। ठीक है, तो पलायन में वही है फ्रेंड्स ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर प्रति सेकेंड। चलिए सवाल नंबर सैंतीस को पूछा गया था फ्रेंड्स, कोकिन का अतिरिक्त खुराक के कारण है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये प्रश्न थोड़ा अजीब था, था फ्रेंड्स, लेकिन इसका जो राइट आंसर मैं देखा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा हाइपरेक्सिया कहा जाता है, यानी ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। जो कोकीन अधीन लेता है फ्रेंड्स, देखिए जो कोकीन नशा करता है तो देखिएगा फ्रेंड्स उसको क्या दमा, एक तरह से समझिए कि जैसे दमा की बीमारी हो, यानी कि सांस फूलने लगता है, यानी कि ऑक्सीजन की कमी होने लगती है, ठीक है फ्रेंड्स, तो उसको क्या कहते हैं, हाइपर हाइपरेक्सिया कहते हैं। सवाल नंबर अड़तीस को पूछा पूछा गया था अड़तीस में फ्रेंड्स कि मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है, ठीक है, पीएच मान मानव रक्त का कितना होता है, तो सेवन पॉइंट फोर होता है। आज देखिए फ्रेंड्स पीएच स्केल का खोज किसने किया था, सोरेनसन ने किया था, ठीक है। एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, लेखक पॉइंट को सबको याद करते चले। चलिए अगला पॉइंट को देखते हैं फ्रेंड्स कि किस विटामिन की कमी से रतौंधी रोग होता है। सभी जानते हैं फ्रेंड्स विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। फिर देखिए यही प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ था पिछले वीडियो में, क्योटो प्रोटोकॉल पूछा गया था, ठीक है फ्रेंड्स। तो क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, तो ये ग्लोबल वार्मिंग से आपका संबंधित है। गूगल पर भी सर्च करके देख लीजिएगा फ्रेंड्स, डिटेल में आपको मिल जाएगा कि क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है। जो क्योटो प्रोटोकॉल है ये क्या एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है फ्रेंड्स, ठीक है, जिसे ग्लोबल वार्मिंग द्वारा हो रहे जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए बनाया गया है। यह इस संधि में शामिल देशों को ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करने के लिए प्रतिबद्ध है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए ग्लोबल वार्मिंग के बारे में ये था, तो जो राइट आंसर यही होगा फ्रेंड्स, क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित, ग्लोबल वार्मिंग से। चलिए सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स, निकट दृष्टि दोष को निवारण किया जाता है, तो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है फ्रेंड्स। निकट दृष्टि दोष को अवतल लेंस और दूर दृष्टि दोष के लिए क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, तो आपका उत्तल लेंस होगा। देखिए इसमें अगर कंफ्यूजन होता है आपका फ्रेंड्स, ठीक है, तो अगर कंफ्यूजन होता है तो इसका बहुत ही अच्छा ट्रिक है। दूर दृष्टि दोष है फ्रेंड्स, देखिए दूर, तो दूर में क्या आ रहा है, ऊ आ रहा है फ्रेंड्स, तो उत्तल लेंस हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी आपको दूरदृष्टि दोष के बारे में पूछा जाए तो क्या हो जाएगा, उत्तर उत्तल लेंस हो जाएगा। तो सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स आपका कि निकट दृष्टि दोष का निवारण किया जाता है तो अवतल लेंस के द्वारा किया जाता है। चलिए सवाल पूछा गया था आपको फ्रेंड्स कि इंद्रधनुष बनने का कारण है, तो इंद्रधनुष बनने का कारण देखिए ऑप्शन नंबर ये आपका जो है यही आंसर होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी था शायद, पानी की बूंदों से सूर्य प्रकाश का अपवर्तन और परिवर्तन के कारण बनता है, ठीक है। तो यही राइट आंसर होगा, जो इन्होंने मारा, जो ऑप्शन ए मारे होंगे फ्रेंड्स उनका बिल्कुल राइट आंसर होगा। पूछा गया था सवाल फ्रेंड्स तैंतालीस में कि कौन सा कोशिका और पादप एवं जंतु कोशिका में विभेदन करता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, इस सवाल में इस तरह से बताया था कि कोश कौन सा कोशिका है जो पादप और जंतु कोशिका को भिन्न करता है फ्रेंड्स, अलग करता है, ठीक है, तो विभेदन करता है, एक ही बात है। तो देखिए पादप कोशिका में आपको कोशा कोशिका भित्ति पाई जाती है, जबकि जंतु कोशिका में आपका है जो फ्रेंड्स कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। और देखिए कोशिका भित्ति के कारण है फ्रेंड्स जो पादप पेड़ पौधे होते हैं उस बाहरी आवरण कड़ा होता है फ्रेंड्स और उसका आकार निश्चित होता है, ठीक है। तो यही अंतर करता है फ्रेंड्स आपका पादप कोशिका और जंतु कोशिका में मुख्य अंतर यही है, कोशिका भित्ति पादप कोशिका में होता है, जंतु कोशिका में नहीं होता है। चलिए सवाल नंबर ये चौवालीस फ्रेंड डोडो क्या है पूछा गया था, तो डोडो क्या है फ्रेंड्स, विलुप्त पक्षी है। क्या है, एक विलुप्त पक्षी है। सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स किलो किलो वाट घंटा इकाई है किसका फ्रेंड्स, तो ये आपका विद्युत ऊर्जा की इकाई है फ्रेंड्स, ठीक है, एनर्जी का किलो वाट घंटा इकाई है तो क्या है फ्रेंड्स, आपका एनर्जी का है, विद्युत ऊर्जा का है जो आपका इकाई है, किसका, तो विद्युत ऊर्जा का। जिन्होंने विद्युत ऊर्जा मारा होगा फ्रेंड्स उनका राइट होगा। सवाल नंबर छियालीस है फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन से विकिरण की सबसे कम तरंग दैर्ध्य होती है? तो देखिए फ्रेंड्स सबसे जो विकिरण का कम तरंग दैर्ध्य वाले होते हैं तो फ्रेंड्स जिसका बेधन क्षमता अधिक होता है फ्रेंड्स उसका तरंग दैर्ध्य कम होती है। तो गामा किरण का बेधन क्षमता अधिक है फ्रेंड्स तो इसका तरंग दैर्ध्य का कम हो गया, यानी गामा किरण राइट आंसर होगा फ्रेंड्स इसका। चलिए सवाल नंबर सैंतालीस को पूछा गया था आपका कि वह व्यक्ति जो रासायनिक ऊर्जा, सॉरी वह युक्ति होगा यहाँ पर, ठीक है फ्रेंड्स, क्या होगा यहाँ पर, यह युक्ति, ठीक है, वह युक्ति जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है फ्रेंड्स। तो बहुत बार बता चुके हैं फ्रेंड्स, जो बैटरी भी के बारे में बताया था हमने, इसका जो राइट आंसर होगा प्राथमिक सेल होता है। प्राथमिक सेल होता है फ्रेंड्स जो टॉर्च में बैटरी में लगाया जाता है तो उसमें क्या होता है, केमिकल एनर्जी होता है, ठीक है, रासायनिक ऊर्जा होता है फ्रेंड्स, और उसको उसको कन्वर्ट किसमें होता है, तो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। चलिए सवाल नंबर अड़तालीस को देखते हैं फ्रेंड्स कि भारत के किस राज्य में सबसे अधिक वायु ऊर्जा का निर्माण होता है? तो तमिलनाडु राज्य में सबसे ज़्यादा वायु ऊर्जा का निर्माण होता है। सवाल आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स न्यूट्रॉन का खोज किसने किया था? जेम्स चैडविक द्वारा किया गया था। सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस के लिए प्रसिद्ध है? तो ये साइबेरियन पक्षी के लिए है, बहुत बार बता चुका हूँ फ्रेंड्स, साइबेरियन पक्षी के लिए केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है जो प्रसिद्ध है। सवाल पूछा गया था आपका कि इलेक्ट्रॉनिक में, इलेक्ट्रॉनिकी, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिकी में आईसी, ठीक है, का पूर्ण रूप क्या होता है? तो देखिए फ्रेंड्स आईसी जो चिप होता है किसका बना होता है? सिलिकॉन का बना होता है। और जो इलेक्ट्रॉनिक में आईसी का पूर्ण रूप पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, तो आईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इंटीग्रेटेड सर्किट होता है, ठीक है। इसको हिंदी में क्या कर सकते हैं? एकीकृत परिपथ कर सकते हैं। यानी आईसी का फुल फॉर्म क्या है? तो इंटीग्रेटेड सर्किट। चलिए सवाल नंबर 52 को देखिए फ्रेंड्स कि सूर्योदय व सूर्यास्त के समय सूर्य का रंग लाल दिखाई देता है, क्यों फ्रेंड्स? तो ये प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण होता है, लेकिन ऑप्शन में आपको इस तरह से दिया हुआ था बड़ी तरंगदैर्ध्य का प्रकाश प्रकीर्णन होता है, ठीक है। ऐसे जनरली फ्रेंड्स सूर्योदय और सूर्यास्त के समय देखिएगा सूर्य लाल दिखता है तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है, लेकिन ऑप्शन में इस तरह से था फ्रेंड्स, यही होगा। चलिए सवाल पूछा गया था आपको फ्रेंड्स कि विश्व जैव विविधता दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो बाईस मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। आप लोग मिलाते चलिएगा फ्रेंड्स कितना सही हुआ है, आप लोग कमेंट करके भी बताइएगा। कल मैं कट ऑफ के बारे में वीडियो बनाऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स। आगा है कि यूरिया का रासायनिक नाम क्या है? तो यूरिया का रासायनिक नाम क्या होता है फ्रेंड्स? कार्बाइड। ऑप्शन में देखिएगा कार्बाइड दिया हुआ होगा, तो राइट आंसर कार्बाइड हो जाएगा। फिर पूछा गया था फ्रेंड्स, देखिए इसमें बहुत सारे कंफ्यूजन है फ्रेंड्स और बहुत सारे जो आंसर बता रहे हैं इसका गलत बता रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। इसका मैं देख लिया हूँ फ्रेंड्स, डिक्शनरी बुक में भी देख लिया हूँ फ्रेंड्स और नेट पर भी देख लिया हूँ। कह रहा है फ्रेंड्स कि ऊर्जा पिरामिड अवस्था में होता है। तो देखिए ऊर्जा जो का जो पिरामिड होता है फ्रेंड्स ऑलवेज हमेशा क्या होता है, सीधा होता है, ठीक है। बहुत सारे आंसर किसको मार रहे थे, सीधा और उल्टा दोनों मार रहे थे, लेकिन इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऊर्जा का जो पिरामिड होता है वो सीधा होता है। देखिए इसके बारे में डिटेल देख ले फ्रेंड्स कि ऊर्जा पिरामिड ऊष्मागतिकी के नियमों का पालन करता है। इसमें एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर पर स्थानांतरित होने वाली ऊर्जा को भी दिखाया जाता है। अतः ऊर्जा पिरामिड सदैव सीधा होता है। ठीक है फ्रेंड्स, दस प्रतिशत नियम उन्नीस सौ बयालीस में लिंडमैन ने इस नियम को प्रतिपादित किया था। देखिए लिंडमैन बताया था फ्रेंड्स दस प्रतिशत का नियम, इसके बारे में मैं बता चुका हूँ फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है अगला एग्जाम फॉरेस्टर के लिए फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा कि दस प्रतिशत के नियम है जो क्या होता है, आ, किसने दिया था फ्रेंड्स, तो लिंडमैन ने दिया था। तो इसका जो राइट आंसर जो सीधा मारेंगे उन्हीं का बिल्कुल होगा, जो सीधा और उल्टा दोनों मारे उनका गलत हो जाएगा। तो ऊर्जा पिरामिड अवस्था में होता है तो ये सदैव क्या होता है, सीधा होता है। चलिए सवाल नंबर ये भी पूछा गया था फ्रेंड्स कि फ्यूज तार की सबसे उपयुक्त विशेषता क्या होती है, तो इसका हो जाएगा जी ऑप्शन नंबर डी में था फ्रेंड्स, शेष वायरिंग की तुलना में कम प्रतिरोध इसमें होता है। ठीक है, प्रतिरोध इसमें कम होता है। ऑप्शन एक ऑप्शन में आपका देखिए वहाँ पर दिया हुआ था फ्रेंड्स ज़्यादा गलनांक। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक गलत हो जाएगा। देखिए फ्यूज तार की विशेषता ज़्यादा गलनांक रहेगा तो फ्रेंड्स क्या है, फिर कोई फायदा ना होगा, इसका गलनांक क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। ठीक है, तो ऑप्शन के हिसाब से तो आंसर आपका ये होगा फ्रेंड्स, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो ज़्यादा गलनांक मार दें, तो ज़्यादा गलनांक जो मारे हैं फ्रेंड्स वो उनका गलत हो जाएगा। देख लिया यहाँ पर इसका विशेषता के बारे में फ्रेंड्स कि फ्यूज तार की विशेषता यह होती है कि उसका गलनांक बिंदु बहुत कम होता है। और ऑप्शन में आपको दे दिया था फ्रेंड्स क्या है कि गलनांक बिंदु ज़्यादा होता है, बहुत सारे लोग हैं जो ज़्यादा पे मार दिए तो ज़्यादा वाला गलत हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स कि फ्यूज़ का तार की यह विशेषता होती है कि उसका गलनांक बिंदु बहुत कम होता है। किसी भी उपकरण में ओवरलोड होने पर यह तार बहुत जल्दी पिघल जाता है और उपकरण की सप्लाई बंद कर देता है। ठीक है, यही आपका विशेषता है। चलिए फ्रेंड्स आपका सवाल पूछा गया था कि सूर्य की प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करने वाला वर्णक का नाम क्या है फ्रेंड्स, तो क्लोरोफिल है। ठीक है, क्लोरोफिल के कारण ही पेड़ पत्ती, पेड़ के पत्ती का रंग होता है जो हरा होता है फ्रेंड्स, इसी की उपस्थिति में आपको प्रकाश संश्लेषण भी क्रिया होता है। जिसमें क्लोरोफिल नहीं रहेगा फ्रेंड्स वो प्रकाश संश्लेषण, उसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होगी, क्योंकि सूर्य प्रकाश को अवशोषित यही करता है, यही वर्णक। सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स कि प्रकाश वर्ष मापने की इकाई किसकी है फ्रेंड्स, तो दूरी के है फ्रेंड्स, लंबी दूरी की इकाई को मापने को प्रकाश वर्ष कहते हैं, इससे भी लंबी दूरी के तो पार्सेक कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो सब याद रखिएगा, सब बताया हुआ प्रश्न है फ्रेंड्स, बहुत बार ये सब रिपीट करा चुका हूँ। है फ्रेंड्स, सभी मूल बलों में सबसे दुर्बल बल कौन सा है, तो देखिए आप चार गो ऑप्शन दिया हुआ था, नाभिकीय बल इस तरह के फ्रेंड्स, तो उसमें सबसे जो दुर्बल होगा, सबसे निर्बल होगा बल होगा जो गुरुत्वीय बल होगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो गुरुत्वीय बल मारे हैं सही फ्रेंड्स उनका होगा, गुरुत्वीय बल जो रंगे वो सही होगा। सवाल पूछा गया था आपका फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सी खाद्य श्रृंखला से, देखिए खाद्य श्रृंखला के बारे में बहुत बार मैं बता चुका हूँ फ्रेंड्स कि कौन सा उत्पादक है, कौन सा उपभोक्ता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से मैं बताया था कि देखिए खाद्य श्रृंखला कैसे बनती है फ्रेंड्स, तो पादप है। ठीक है, पादप है जो उत्पादक के रूप में होता है, तो पादप मतलब पेड़ पौधा, पेड़ पौधा को कौन खाएगा फ्रेंड्स, तो टिंडा यानी जो कीट फटिंगा होता है, कीट फटिंग होता है वो खाता है। और फिर कीट फटिंग को कौन खा जाएगा, पक्षी खा जाएगा फ्रेंड्स। और इसमें जोड़ते हैं फ्रेंड्स तो पक्षी को कौन सा खा जाएगा, तो बाज खा जाता है। तो इस तरह से बढ़ते जाएगा। इसका जो ऑप्शन नंबर पाद, पादप, टिंडा और पक्षी था वो बिल्कुल राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। चलिए सवाल नंबर पूछा गया था फ्रेंड्स बासठ में कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अर्जुन का पर्यायवाची नहीं। अभी हिंदी से यहाँ प्रश्न है फ्रेंड्स, तो देखिए अर्जुन का जो पर्यायवाची शब्द जो नहीं है, जो सूत पुत्र है, जो अर्जुन का पर्यायवाची शब्द नहीं है। सवाल नंबर तिरसठ पूछा गया था फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन बिजली का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो शायद इसमें आपका चपला एक दिया हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। चपला मतलब बिजली नहीं होता, चंचला होता है। तो देख लें फ्रेंड्स, बिजली का जो पर्यायवाची शब्द आपका दामिनी दिया हुआ था, ठीक है, तड़ी तो विद्युत होता है, चंचला होता है, दामिनी होता है, सौदामिनी होता है, तड़ित होता है, बिजली होता है, घनवल्ली होता है, क्षणप्रभा होता है, करका होता है। ये सब याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये बिजली का सब है जो समानार्थी शब्द है। ऑप्शन में शायद एक चपला था, ठीक है फ्रेंड्स, तो चपला है जो इसका राइट आंसर नहीं होगा, वही नहीं होगा, बाकी सब था। फिर पूछा गया था आपका फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लता का पर्यायवाची नहीं है? तो बल्ली, लता का बेल, ये सब होता है फ्रेंड्स। भेंक दे इसमें दिया होगा, देखिए एक ऑप्शन में आपका डी में भेक होगा, तो भेक मतलब क्या होता है? मेढक होता है, याद रखिए फ्रेंड्स, भेक मतलब क्या होता है? मेढक होता है। लता का ये पर्यायवाची शब्द नहीं है, भेक राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। सवाल पूछा गया था आपको फ्रेंड्स कि प्रकृति प्रवृत्ति शब्द के सही विलोम शब्द क्या होगा? तो प्रवृत्ति के सही विलोम निवृत्ति होता है। क्या होता है फ्रेंड्स? निवृत्ति होता है। चलिए अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स, अगला सवाल पूछा गया था आप लोग से, किस समूह के सभी शब्द गति के अनेकार्थक है, यानी गति के अर्थ वाला है फ्रेंड्स, तो आपका जो ये आंसर सही होगा, चाल, हालात, मौज, ये सब ये जो गति के अनेकार्थक है। चलिए फ्रेंड्स, सवाल पूछा गया था आपका कि निम्नलिखित में से आकर्षण का विलोम शब्द क्या होगा? तो आकर्षण का विकर्षण होगा फ्रेंड्स। सिंपल सिंपल प्रश्न है। देखिए फ्रेंड्स, जो सेकंड शिफ्ट में है जो सिंपल सिंपल फर्स्ट शिफ्ट से थोड़ा ज़्यादा था फ्रेंड्स, इसलिए इसका कट ऑफ मैं कल बताऊंगा। कट ऑफ इसका थोड़ा टफ जाने वाला है, ठीक है फ्रेंड्स, टफ ज़्यादा, लेकिन इसमें निगेटिव बात है फ्रेंड्स, निगेटिव मार्क्स है, ये भी ध्यान देना होगा फ्रेंड्स कि जो ज़्यादा निगेटिव लेंगे और जिनका ज़्यादा गलती हुआ होगा फ्रेंड्स, तो उस पर डिपेंड करता है। तो इसके बारे में सोच समझ करके कल कट ऑफ बनाऊँगा फ्रेंड्स। तो निम्नलिखित में से आकर्षण का विलोम क्या होगा? कुछ भी फ्रेंड्स मिला जुला कर क्वेश्चन का लेवल था जो बहुत ही अच्छा था, ज़्यादा वास्ट नहीं था, मीडियम में मीडियम में था। निम्नलिखित में से आकर्षण का विलोम कौन होगा? विकर्षण होगा, ठीक है फ्रेंड्स। हिंदी में भी देखिए सिंपल सिंपल प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सही विलोम शब्द नहीं है। देखिए हिंदी में जो प्रश्न पूछा गया था फ्रेंड्स, ज़्यादा समानार्थी शब्द से विलोम शब्द से ही पूछा गया था। कह रहा है निम्नलिखित में से किस विकल्प में सही विलोम शब्द नहीं था। चार गो आपको ऑप्शन दिया हुआ था फ्रेंड्स, उसमें आहार और भोजन देखिए इसका विलोम नहीं है। आहार वही चीज़ है फ्रेंड्स, भोजन वही है, यानी इसका ये विलोम शब्द नहीं है तो नहीं है, तो यही आपका आहार और भोजन वाला ऑप्शन सही होगा। सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स कि किस समूह में सही विलोम शब्द का प्रयोग हुआ है, तो देखिए तीव्र उसमें होगा फ्रेंड्स, तीव्र का मंद होगा। एक ऑप्शन में शायद नुकसान और हानिकारक था, तो वो तो सेम ही है फ्रेंड्स, उसका विलोम नहीं है। तो तीव्र मतलब क्या होता है? तेज होता है, मंद मतलब धीमा होता है, तो ये आपका सही हो जाएगा। सवाल आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, तो आपके एक एक वाक्य तुले हुए हैं, यही वाक्य जो सही होगा, आपके एक एक वाक्य है जो तुले हुए हैं। सवाल आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से मर्त्य का विलोम शब्द है, मर्त्य मतलब क्या होता है? मरना होता है फ्रेंड्स, तो जो मरना का उल्टा क्या हो जाएगा? अमर होगा, जो नहीं मरेगा नहीं, मर्त्य का विलोम शब्द अमर हो जाएगा। सवाल आपसे पूछा गया था निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द को छाटिए, तो देखिए निवृत्ति इस तरह से लिखा हुआ था, यही अशुद्ध है, जबकि निवृत्ति किस तरह से लिखाएगा तो इस तरह से लिखाएगा। देखिए निवृत्ति शुद्ध रूप से इस तरह से लिखा है, निविर हर्षिकार ती होगा, ठीक है फ्रेंड्स, निवृत्ति। तो देखिए इसमें आपका निवृत्ति था जो इसमें इस तरह से लिखा हुआ था, तो यही आपका गलती हो जाएगा, अशुद्ध शब्द है।
चलिए सवाल नंबर तिहत्तर को फ्रेंड्स की पूछा, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द का चयन किए थे। तद्भव क्या होता है फ्रेंड्स? तो ये तत्सम का बिगड़ा हुआ रूप है, जो संस्कृत से शब्द है उसका बिगड़ा हुआ रूप है। तो देखिए इसमें दीठी एक लिखा हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स, दीठी है जो है क्या तद्भव के अंतर्गत आएगा। सवाल आपसे पूछा गया था फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन शब्द शोभा का पर्यायवाची शब्द है? तो शोभा का सुषमा होगा। देखिए इसका याद रखिए फ्रेंड्स, शोभा का पर्यायवाची शब्द बहुत सारा, देखिए सुंदरता होता है, सौंदर्य होता है, खूबसूरती होता है, मनोहरता होता है, मंजुलता होता है, सुषमा देखिए आ गया फ्रेंड्स, सुषमा होता है, छटा होता है। तो इसमें जो सुषमा जो मारेंगे ऑप्शन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। चलिए सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स कौन सा शब्द तत्सम है? तो देखिए तत्सम के बारे में बताया था फ्रेंड्स कि जो संस्कृत का शब्द है ज्यों का त्यों इसमें आता है उसको तत्सम शब्द कहते हैं फ्रेंड्स, और उसका बिगड़ा हुआ रूप को तद्भव कहते हैं। तो मत्स्य मतलब क्या होता है? मछली होता है। तो मत्स्य में मत्स्य मत्स्य हो गया जो तत्सम हो गया फ्रेंड्स, और तद्भव इसका क्या होगा? तो मछली हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो ये आपका मत्स्य था जो क्या तत्सम का उदाहरण था। सवाल नंबर छिहत्तर को पूछा गया था फ्रेंड्स कि क्रोध में व्यक्ति, अब देखिए फ्रेंड्स जो पैराग्राफ था, था उसका ये हल है फ्रेंड्स कि क्रोध में व्यक्ति का किस पे किसके ऊपर नियंत्रण समाप्त हो जाता है? तो अपने ऊपर। जब क्रोध आता है फ्रेंड्स तो अपने ऊपर वो कंट्रोल खो देता है। तो राइट आंसर क्या होगा? अपने ऊपर। मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु कौन है फ्रेंड्स? तो पैराग्राफ के अनुसार से आपका क्रोध है। अब विद्यार्थी का जो सबसे बड़ा शत्रु कौन है फ्रेंड्स? तो आपका आलस है, ठीक है। यही शत्रु हम लोग को फ्रेंड्स आगे बढ़ने नहीं देता है। जिसके पास आलस है फ्रेंड्स वो आगे नहीं बढ़ेगा, इसलिए आलस को त्यागिए फ्रेंड्स, और अभी से आप लोग तैयारी में जुड़ जाइए, हमारे चैनल से जुड़े रहें फ्रेंड्स। आपको प्रत्येक दिन जीके जीएस का वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पूछा गया है फ्रेंड्स क्या कि मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु कौन है फ्रेंड्स? तो क्रोध है, ठीक है। विद्यार्थी का सबसे बड़ा शत्रु कौन है? तो आलस है। तो पैराग्राफ के अनुसार से आपका क्रोध है जाएगा फ्रेंड्स, उसमें देखिए पढ़े होंगे तो स्पष्ट रूप से लिखा हुआ था। फिर यह है फ्रेंड्स कि क्रोध की अवस्था में व्यक्ति को कौन से गुणों का बोध नहीं होता है फ्रेंड्स? तो मानवीय गुण को नहीं होता है, ठीक है, मानवीय गुण को वो भूल जाता है, अना अमानव बन जाता है। चलिए सवाल पूछा गया था आपसे आपसे फ्रेंड्स छिहत्तर सेवेंटी नाइन में क्रोध को नियंत्रित करने का प्रमुख तरीका क्या है? तो देखिए अगर जो क्रोध पर नियंत्रण करना है फ्रेंड्स तो दूसरे व्यक्ति को क्षमा करिए। जिस पे आपको क्रोध आ रहा है फ्रेंड्स, जैसे क्रोध क्यों आता है, किसी पे गुस्सा आ रहा है, ठीक है, तो अगर उसको हम क्षमा कर देते हैं, कितना भी गुस्सा आ रहा है क्षमा कर देते हैं तो क्या हो, क्रोध खत्म हो जाएगा। चलिए तो फिर पूछा गया था फ्रेंड्स कि क्रोध का विकराल रूप कौन है? तो स्पष्ट रूप से देखिए पैराग्राफ में लिखा हुआ था, क्या था, जुनून लिखा हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। और दो प्रश्न था फ्रेंड्स, देखिए इसमें उस जीके जी ऐसे था कि लाल किले की मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। चौरी चौरा घंटा घटना कब हुआ था फ्रेंड्स? तो पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए एट्टी थ्री प्रश्न का हम लोग टोटल देखे फ्रेंड्स, इसमें आपको सत्रह प्रश्न जो मैथ वाला था फ्रेंड्स, जो ग्राफ व्राफ से था और कुछ जो दिखाई नहीं पड़ा था तो उसका सोल्यूशन मैं प्रोवाइड नहीं किया फ्रेंड्स। मेरे ख्याल से फ्रेंड्स एट्टी थ्री प्रश्न में करीब करीब सभी का आंसर सही था फ्रेंड्स, एक प्रश्न का भी गलती नहीं मेरे ख्याल से है फ्रेंड्स। अगर फिर भी आपको डाउट लगता है फ्रेंड्स, कहीं पे आपको देखते हैं गूगल सर्च कर करके, तो हमें कमेंट करके बताइएगा। आप लोग स्कोरिंग मिला लिए होंगे फ्रेंड्स कि आपका तिरासी प्रश्न है फ्रेंड्स और मैथ वाला से, तो आपका कैलकुलेट कर लीजिए फ्रेंड्स कि आपने कितना प्रश्न को सोल्व किया है फ्रेंड्स, कितना सही हुआ, कितना नेगेटिव लिए है, ठीक है। तो उसी हिसाब से मैं आपको बताऊंगा, आप कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स कि आपका कितना सही जा रहा है इसे मिला कर करके, ठीक है फ्रेंड्स। तो कल से आपका Bihar अथी फॉरेस्टर का भी फ्रेंड्स और बिहार पुलिस ड्राइवर का भी प्रैक्टिस सेट चालू रहेगा फ्रेंड्स। और साथ ही साथ फ्रेंड्स आठ हज़ार चार सौ पंद्रह पदों के लिए जो बहाली है फ्रेंड्स आपका मार्च महीना में चौदह मार्च और इक्कीस मार्च का, उसका भी फ्रेंड्स आपको प्रैक्टिस सेट और मटेरियल प्रोवाइड कराया जाएगा फ्रेंड्स। उसके लिए फ्रेंड्स मैं आपको अभी से टॉपिक वाइज, ठीक है, विषयवार आपको तैयारी कराऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स, और लास्ट में उसका प्रैक्टिस सेट दूंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।